नमस्कार सर, मेरा नाम प्राची खंडेलवाल है। अ, मैं जर्नलिज्म की स्टूडेंट हूँ। सर, आपने बात की अनिल सर कि कैसे अ, Delhi को अब रेप कैपिटल भी बोलते हैं, तो अगर आपकी पार्टी जीतती है तो आप क्या ऐसे स्टेप्स उठाएंगे, क्या ऐसे कदम उठाएंगे जिससे हम वुमेन्स जो है वो अगर रात को भी बाहर निकले तो सेफ फील करें?
देखिए बिल्कुल, और मुझे लगता है ये सीधा प्रश्न जो है आ, Delhi की इमेज पर है। आप सभी साथियों को जानकर हैरानगी होगी कि Delhi में प्रतिदिन जो नेशनल क्राइम ब्यूरो जो आंकड़े जारी करता है, प्रतिदिन डेली तीन माइनर बच्चियों के साथ रेप की घटनाओं की खबरें यहाँ रजिस्टर्ड होती हैं। तो एक पहचान है। लेकिन याद होगा निर्भया का एक केस इस Delhi की बदनामी का एक बड़ा केस हुआ था और जिस पर अरविंद ने बहुत बड़े बड़े आंदोलन करने की बात की गई थी। लेकिन आज अरविंद चुप हो जाते हैं। आज महिला सुरक्षा के नाम पे केवल कैमरा लगा करके आप कहते हैं कि मैंने महिलाओं को सुरक्षा दे दी, तो स्वाभाविक ये प्रश्न पूछना मेरा अधिकार बनता है। तो सवाल ये नहीं कि मैं कैसे, लेकिन एक व्यक्ति का चरित्र निकल के आता है कि आपने किया क्या। एक घटना होती है पीरागढ़ी संकेत जी, एक बच्ची के साथ रेप होता है, इनके साथ ही इनकी जो कार्यकर्ता है जाकर के वहां डेरा डालती हैं एम्स में, और उस बच्ची के परिवार को डराया जाता है, धमकाया जाता है और दस लाख रुपए देके मुंह चुप कर दिया जाता है। कैंट के अंदर एक दलित बच्ची के साथ रेप होता है, कल्याणपुरी त्रिलोकपुरी में एक वाल्मीकि बच्ची के साथ रेप होता है, और अरविंद चुप रहते हैं, क्यों नहीं जाते उसके घर में? सवाल यह है कि राहुल गांधी जा सकता है, Anil Chaudhary जा सकता है, Congress के कार्यकर्ता जा सकता है, लेकिन उसके मरहम लगाने के लिए अरविंद और उसके उनके कार्यकर्ता नहीं जा सकते, भाजपा के सांसद नहीं जा सकते। तो सवाल यह है कि महिला सुरक्षा एक विषय है, और इसलिए मैंने कहा कि जो Delhi जो प्रदूषित हुई है, केवल वो हवा, पानी और ध्वनि नहीं है, इस शहर की खूबसूरती, इस शहर का सद्भाव है, इस शहर के जो एक, एक खूबसूरती जानी जाती थी, शीला जी से जानी जाती थी। और आज जो आपने सवाल पूछा कि और साथी ने कि हम कैसे जीतेंगे, मैंने तीन साल में वो तमाम प्रश्न पूछे हैं, वो बातें रखी हैं। इक्कीस साल के युवा को शराब पीने का अधिकार चाहिए या रोजगार चाहिए, ये युवा तय करेंगे संकेत जी, और ये युवा अब इस दंगल में तय करेंगे। वो लवली और क्षमा चाहता हूं, ये पूछेंगे सवाल अरविंद से, सवाल पूछेंगे सिसोदिया से कि हमें रोजगार चाहिए था जो आपने वादा किया, सोलह लाख लोगों के राशन कार्ड पेंडिंग है, उस पर जवाब मांगेंगे।